है वल्कम बैक मैं विवेक बिंद्रा मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट बिजनेस कोच आज का मेरा टॉपिक है पल्यूशन खतम करने में पहला प्रॉफिट आपका बाद में समाच का पल्यूशन कम करके आपका बैंक बैलेंस बढ़ सकता है आज कमाल की बात काफी लोग देश में चर्चा करते मैं पॉल्यूशन के लिए क्या कर सकता हूं पंजाबी में कहते हैं सानु की सानु देखिए आज एक कमाल की कुछ बाते बता हूं पॉल्यूशन कम करने में आपका डारेट कॉंट्रिबूशन और कम क्यों नहीं करते चुकि मुझे मिलता कुछ नहीं लेकिन आपको बताएं जैसे आप पॉल्यूशन पर काम करेंगे आपकी इंकम बढ़ जाएगी ज़रा ध्यान से समझेए दिल्ली आपको जानके हैरानी होगी पूरे देश का मोस्ट पॉल्यूटेड शेहर बन चुका है जहां यॉरप में मॉर्निंग विजिब पे आगरा के टकराई और उस हादसे में कुछ लोगों की जान भी गई डबलू एचो की गाइडलाइन के हिसाब से पी-एम 2.5 पचास के नीचे रहना बहुत जरूरी है और अगर ये 300 से उपर बढ़ा तो बहुत डेंजरिस है जीने लाहिक नहीं बचेगा लेकिन आप जा लिया पोते के साथ खेलने रायक रही नहीं आप सपना छोड़ दीजे पोते के चेहरा देखने का सारे हॉस्पिटल भड़ते जा रहे हैं रेस्पिरेटरी डिजीज आस्थमा लंग कैंसर काडियो वैस्कुलर कहीं सारे डिजीजे इसके कारण देवाद शाप राइज ऑफ अगर मैं आपको बताऊं पॉल्यूशन कम करने से आपका प्रॉफिट बढ़ता हो कुछ उपाए हैं पहला उपाए पेपर का यूज खतम कर दीजिए कम से कम 80% पेपर को अपनी कंपनी में अपने घर में कट दाउन कर दें आपको पता है लगबग 7 बिलियन पेड केवल प पेपर के लिए काट जा रहे हैं अगर आप पेपर के इतने सारे रिम जिनका प इस्तेमाल कर रहे हैं उनका यूज कम करेंगे पहला तो आप डिजिटल हो जाएंगे आपका डेटा लंभे समय खाना wastage लोगों को नहीं पता, pollution में बहुत बड़ा contributor है यह जो landfill dumping of the food wastage होता है न, इससे methane gas produce होती है methane gas is a greenhouse gas, आपको पता है यह methane gas is 25 times more dangerous than carbon dioxide एक किलो का खाना जो waste हुआ, लगबग 4 किलो का methane gas produce करता है यह greenhouse gas 25% जादा खतरनाक है आपके लिए एक survey के हिसाब से आम घर के अंदर मेरे और आपके लगबग 20% खाना हर महीने waste होता है किसी corporate function party event यहाँ पे कम से कम 30% खाना on average waste हो जाता है अगर यह 20-30% खाने की wastage को zero पे ले आएं, एक तो पैसा बहुत बचेगा, दूसरा pollution भी कम होगा हर वो चीज़ जो pollution कर रही है वो आपके खर्चे को भी बढ़ा रही है pollution खतम करने में पहला profit आपका, बाद में समाच का नए संसकार बिल्ड करते हैं, आज से खाने की wastage zero करेंगे electricity कहां से आ रही है आपके पास, या तो कोईला जला के आ रही है, या fossil fuel जला के आ रही है 25% जो pollution है, वो बिजली बनाने के कारण ही contribute हो रहा है देश के अंदर आज अगर आप अपनी बिजली बच्चाने पे काम कर सकें, energy efficient LED बल्ब लगा सकें आपको पता है, energy efficient LED बल्ब ये 80% बिजली गन कंजियूम करते हैं और 25 गुना जादा समय तक चलते हैं एक energy efficient बल्ब से आप अपने बिजली के खरचे को ठीक 80% तक घटा सकते हैं अगर आपका बिजली का बिल केवल 20% रह जाएगा, 5 स्टार रेटिंग के प्रॉडट का इस्तेमाल करिए, जब बिजली की जरुवत नहीं तुरंट कट डाउन कर दीजिए ये बिजली बचा के आपकी profitability तो बढ़ेगी और pollution पे सीधा सीधा impact आएगा जादा बड़ा काम नहीं करना मेरको और आपको कसम खाने हैं के अपने बिजली के बिल को 50% पे ले आएए फाइदा बहुत है और सीधा pollution पे असारा रहा है इसका भी pollution खतम करने में पहला profit आपका बाद में समाच का अगले मेरा point है पानी को बचाईए आपको जानके हरानी होगी हो सकता है इंसान के consume करने लाइक प्रिथ्वी पे केवल 1% पानी है more than 99% पानी इंसान यूज नहीं कर सकता और फिर उस 1% पानी क्योंकि वो खतम हो रहा है आप और जमीन से extract करते हो पानी का लेवल और नीचे चला जाता है पानी का लेवल और नीचे जाता है पेड़ों पे असर आता है खेती नहीं हो सकती पेड़ खतम हो जाएंगे और बारिश नहीं होगी और बारिश नहीं होगी और पानी नहीं आएगा और पानी नहीं नीचे लाइए जीदर जीदर हो सकता है पानी को बचाने का प्रयास करिए पल्यूशन खतम करने में पहला प्रॉफिट आप का बाद में समाच का अगला पॉइंट है ट्रांस्पोर्ट को प्लान करें 30% ग्रीन हाउस गैसेज का कॉंट्रिबूशन हमारे ट्रांस्पोर्टेशन से हो रहा है डीदल पेट्रोल के जलने के करन जब गाड़ी चलाते है नैशनल कैपिटल दिल्ली का ये हाल है पांच लाग से जादा गाड़ियां सस्टेन नहीं कर सकता एक करोड पांच लाग गाड़ियां रजिस्टर हो गई है अब इतनी गाड़ियां आ गई है और वो पेट्रोल डीजल बढ़ेगा 30% कांट्रिबूटर है ये मेरे और आपके पॉल्यूशन के लिए अगर आप अपने बिजनस में अपने कॉर्परेट में थोड़ा प्लानिंग कर लें हर इंगेजमेंट बिल्ड करें इंप्लॉईज को बताएं किस प्रकार से हम कार पूल करें आपस में रिष्टा और बढ़ेगा कार पूल करके आएंग रिष्टा और बढ़ेगा नहीं नहीं आप्स बहुत सारे आ रहे हैं जहां पे लोग दूसरे के साथ मिल सकते हैं जुड सकते हैं ऐसे तो रिष्टे बनते नहीं अब रिष्टे भी बनेंगे खर्चा भी घटेगा प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी पल्यूशन खतम करने में पहला प्रोफिट आपका बाद में समाच का एक और काम करें प्लांटर ट्री कैमपेंग हर एक को कसम खिलाना है एक पेड जरूर लगाना है जीदर भी आप काम करते हैं बिजनस कॉर्परेट छोटा बिजनस बड़ा बिजनस एक एंप्लॉई इंगे रेप्यूटेशन इसे आपका रेप्यूटेशन भी बिल्ड होगा समाज के अंदर और यह बहुत बड़ी करन्सी है बड़ी बड़ी नेगोसियेशन जिस आजमी की रेप्यूटेशन ज्यादा है अपने आप डील कर लेता है अपनी एक ऐसी इमेज बनाई है जो सोशली रि ही वो अपने आपको एक green hotel concept में introduce किया उन्होंने carbon footprint कहते हैं हम घटा रहे हैं 25% operational cost को कम कर लिया सारे hotels ने वो कहते हैं तौलिया बार बार मत दो चादर बार बार जिस भी 5 star hotel में जाते हैं आप देखते हैं ना green hotel concept 25% तक operational cost को कम कर लिया और हाँ याद रखिएगा pollution खतम करने में पहला profit आपका बाद में समाच का छोटी सी मेरी दर्खास है इस वीडियो को whatsapp पे पहले download करें और उसके बार शेयर करें फैला दें पूरे भारत वर्ष में pollution कम करने में आपका profit बढ़ता है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत है